हेलो, ये क्लास शुरू करेंगे हम लोग एक लाइव ट्रेडिंग के साथ। तो ये लाइव ट्रेड मैं लूँगा और फिर आपको एक्सप्लेन करूँगा तीन चीज़ें जो आपको मदद करेगी एक अच्छा ऑप्शन ट्रेडर बनने में। तो सबसे पहले आते हैं मेरे स्क्रीन पे। ये मैंने कुछ भी नहीं बल्कि एक दो ऑप्शंस लिए हैं मैंने, मैं इसके बारे में बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले मुझे आप ये एग्जीक्यूट करने दो। मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं एक ऑप्शन को बाई करूँ। मार्केट रेट पे मैं बाई कर रहा हूँ क्योंकि क्लास है और क्लास में मैं चाहता हूँ कि जल्द से जल्द इसे एग्जीक्यूट करूँ और आपको आगे बताना शुरू करूँ। तो मैंने क्या किया, मैंने एक ऑप्शन बाई कर लिया, पुट ऑप्शन, और एक ऑप्शन मैंने सेल कर दिया। क्यों? क्योंकि कोई भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो, आप बाई भी कर सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं। आप अगर किसी चीज़ को सेल करते हैं स्टॉक्स में तो उसे बोलते हैं हम शॉर्ट सेल करना, यहाँ पे बोलते हैं हम इसे इस कॉन्ट्रैक्ट को सेल कर देना। कॉन्ट्रैक्ट, हाँ, ऑप्शंस कुछ भी नहीं बल्कि फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। तो इस क्लास में ये एक एग्जाम्पल है जो साइड में चलता रहेगा जब तक मैं ये क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इन ट्रेड्स में कुछ होगा, जानबूझ के मैंने प्लान किया कि मैं इस क्लास को मार्केट आवर्स के दौरान ही रिकॉर्ड करूँगा, तो इसलिए मैंने ये ट्रेड डाल दिया है। अब हम समझने वाले हैं तीन चीज़ें जो मैंने आपको बताया था इस क्लास के इंट्रोडक्शन में। तो सबसे पहला, एक अच्छा ऑप्शन ट्रेडर बनने के पहले आपको ऑप्शंस का ज्ञान तो होना ही चाहिए, तो इसलिए हम लोग शुरू कर रहे हैं सबसे पहले समझना कि ऑप्शंस कितने तरीके के होते हैं। दो तरीके के ऑप्शंस होते हैं, एक होता है पुट ऑप्शन, दूसरा होता है कॉल ऑप्शन। आपको कई जगह पे पहले कॉल ऑप्शन बताया जाएगा, फिर पुट ऑप्शन बताया जाएगा, बट किसी खास वजह से मैं पुट ऑप्शन आपको पहले बताना चाहता हूं। तो ये पुट ऑप्शन थे जो मैंने एक खरीदा और एक बेचा। खरीदा और बेचा दोनों काम सिर्फ इसलिए किया क्योंकि मैं देखता हूं अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे इस चीज़ को लेकर बहुत हो हल्ला मचा हुआ है कि मैं ऑप्शन राइटर बनना चाहता हूं, मैं ऑप्शन बायर बनना चाहता हूं, और अलग-अलग तरीके से लोग आते हैं मार्केट में। और सच बताऊं तो रिटेल साइड से मैक्सिमम लोग वो ऑप्शन बाई कर रहे हों या सेल कर रहे हों, दोनों केसेस में पैसे गंवा रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारे हिडन एजेंडाज हैं, हिडन रीजंस हैं जो उन्हें पता नहीं होते, और इन यूट्यूब वीडियोस के माध्यम से मैं उसी को डिकोड करके आप तक पहुंचाना चाहता हूं और वो मैं कर रहा हूं। तो पहला, हाँ, हम ऑप्शन सीखेंगे, पुट ऑप्शन सीखेंगे और बायर और सेलर पर्सपेक्टिव दोनों से सीखेंगे और लाइव ट्रेड एग्जाम्पल लेकर सीखेंगे। ठीक है। दूसरा, हम सीखेंगे कि मैं किस क्लैन से बिलोंग करता हूं, किस क्लैन, किस ट्राइब से आप बोल सकते हो बिलोंग करता हूं, कितने तरीके के लोग हैं इस ऑप्शन मार्केट में।
हेजर्स हैं जो अपने पोर्टफोलियो को हेज करना चाहते हैं, यानी रिस्क मैनेज करना चाहते हैं और इसलिए वो ऑप्शन यूज करते हैं। फिर आते हैं बहुत अच्छे ट्रेडर्स जो फुल टाइम एक्टिविटी की तरह, बिजनेस की तरह इसे लेते हैं और एक अपना छोटा सा बिजनेस इस बहुत बड़े मार्केट में चलाते हैं ऑप्शंस से रिलेटेड। ऑप्शंस बेचकर, खरीद कर या जो भी वो कर रहे हैं, बट इसे वो एक कैलकुलेटेड बिजनेस की तरह लेते हैं। हम उन्हें बोल सकते हैं स्मार्ट ट्रेडर्स। एक कैटेगरी है जिसे हम बोल सकते हैं स्पेक्यूलेटर्स। आप गैम्बलर भी बोल सकते हो क्योंकि वो शुरू करते हैं स्पेक्यूलेशन से, मगर धीरे-धीरे बन जाते हैं गैम्बलर। बड़े शौक से मार्केट में आते तो नहीं है, किसी न किसी तरीके से फंसा के लाया ही जाता है। ऑप्शन मार्केट की मैं बात करूं, मैं उस, उस कैटेगरी की बात कर रहा हूं जिस कैटेगरी के लोग मार्केट में आते हैं ये सपने लेकर कि, अ, ऑप्शंस मार्केट में कुछ करिश्मा होगा और 5000 का 5 लाख हो जाएगा। तो मैं तो बोलूँगा कि एक स्कैम ही है, किस तरीके से उन्हें पकड़ के लाया जाता है या इस प्रोडक्ट को उनके ऊपर थोपा जाता है। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं अभी जो इसमें लिया हूँ उसमें आपको समझ में भी आ जाएगा कि वहाँ से वो शुरू करते हैं और शुरू करके स्पेकुलेशन से गैम्बलर में कन्वर्ट हो जाते हैं। बहुत बेसिक सा, अ, वहाँ पे एक बिहेवियर है कि शुरू में 5000 लगाते हैं, जब वो डुबा देते हैं तो उसे रिकवर करने के लिए 10,000 लगाते हैं। बढ़ते बढ़ते ये रकम इतनी बड़ी हो जाती है कि एक बहुत बड़ा फिनेंशियल बर्डन बन जाता है उनका, उनके लाइफ की ग्रोथ पर्सनल प्रोफेशनल दोनों रुक जाती है और एक स्ट्रेसफुल पर्सनल लाइफ भी हो जाता है उनका। तो अब आपको ये तय करना होगा कि क्या आप कौन से रास्ते पे जाना चाहते हो, इन तीन कैटेगरीज में से कौन से कैटेगरी में आप बिलोंग करना चाहते हो, और ये तय करना बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। इस क्लास के ख़त्म होते होते तक आपको वो नॉलेज आ जाएगी कि मैं खुद को क्या डिफाइन कर सकता हूँ। मुझे पूरा विश्वास है कि तीसरे कैटेगरी में जो भी लोग बिलोंग करते हैं वो भी कम से कम सेल्फ रियलाइजेशन करके उस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, और जो लोग बिल्कुल अभी अभी options trading करना शुरू करना चाहते हैं वो आगाह हो जाएंगे कि मुझे ये नहीं करना है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें, एक तो सीखना और दूसरा एक जो हमेशा सोशल एंगल में लेके चलता हूँ कि वहाँ पे मैं एग्जाम्पल्स के थ्रू बताना चाहता हूँ कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है। और तीसरी बात ये कि ऑप्शन बाइंग हो या सेलिंग हो, उन दोनों केसेस में जब आप बाई करते हो ऑप्शन या सेल करते हो तो अलग-अलग टाइम फ्रेम पे उसके क्या-क्या आउटकम निकल करके आते हैं, क्या होता है बिहाइंड द सीन, वो सारी चीज़ें इस एग्जाम्पल के माध्यम से हम सीखेंगे।
तो आते हैं वापस से स्क्रीन पे और यहाँ पे अब देखते हैं कि क्या हो रहा है। तो अभी ये जो बाई सेल का गेम किया था मैंने, गेम ही बोलूँगा, तो वहाँ पे एक जो बाई कर रखा है वो पाँच सौ पचास रुपये का लॉस दे रहा है और जो पुट सेल कर रखा है वो तीन सौ अड़तालीस रुपये का प्रॉफिट दे रखा है। कुल मिलाकर के सौ डेढ़ सौ रुपये का नुकसान चल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के लेट से हम लोग जाते हैं एक एक्सेल शीट पे जो मैंने आपके लिए तैयार किया है इस एग्जाम्पल को समझाने के लिए। अभी मैं कोई बुकिश डेफिनेशन नहीं देना चाहता हूँ, वैसे वो बड़ा ही एक लाइन का मोनोटोनस सा डिस्कशन है कि पुट ऑप्शन वो कॉन्ट्रैक्ट है जो ओनर को राइट देता है अंडरलाइन को बाई करने का स्पेसिफिक टाइम पे, बट एनीवे उसके बारे में हम बाद में जाएंगे, देखते हैं बिहाइंड द सीन क्या हो रहा है। तो मैं सबसे पहले उठाता हूँ कि अगर दो शीट्स बनाई है मैंने आपके लिए, पुट बायर और पुट सेलर की, और दोनों एक्सप्लेन करने वाला हूँ। हो सकता है ये क्लास लंबा चले, मगर आपको मेरे साथ बेयर करना होगा ताकि आप एक सेल्फ रियलाइजेशन भी कर सकें और सीख भी सकें बेसिक से चीज़ों को। तो थोड़ा स्लो ले जाऊंगा मैं इसको, यहाँ से आप one X, one point two X पे भगा के भी देख सकते हैं और जो लोग बिल्कुल नए हैं वो धीरे धीरे आराम से सीख सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैंने इसलिए बोला बिकॉज़, uh, कई बार लोगों का मानना है कि मैं थोड़ा स्लो पढ़ाता हूँ और मुझे थोड़ी, थोड़ा तेज़ पढ़ाना चाहिए, बट मुझे नहीं समझ में आता कि कैसे तेज़ पढ़ाऊँ मैं। मुझे लगता है कि चीज़ों को समझा के ही बताना शायद अच्छा तरीका है। तो एनीवे टेक्नोलॉजी आपके साथ है, जो भी लोग तेज़ सीखना चाहते हैं 1.25x या 1.5x पे बढ़ा के इस लेक्चर को आप आगे ले जा सकते हैं और तेज़ी से सुन सकते हैं। तो यहाँ पे आते हैं वापस से, ये है एडवांस ऑप्शन का एक शीट। सबसे पहले आता है क्या ऑप्शंस में, एक होता है कि हर ऑप्शंस की अंडरलाइंग होती है, मतलब ऑप्शंस इंडेक्स के भी हो सकते हैं, स्टॉक्स के भी हो सकते हैं, करेंसी का भी हो सकता है, कमोडिटी का भी हो सकता है। तो जिसका भी होगा उसे हम अंडरलाइंग बोलेंगे। मतलब यहाँ पे बैंक निफ्टी ऑप्शंस की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो मैं क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा कि इस ऑप्शन का अंडरलाइंग बैंक निफ्टी है। अब हर ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है। कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये सब जब डेफिनेशन वाला पार्ट आएगा तो मैं आपसे बताऊंगा, मगर हाँ ये एक कॉन्ट्रैक्ट है, अभी आप अपने दिमाग में फ्रीज कर लें। जैसे अलग-अलग कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, घर खरीदने का आप कॉन्ट्रैक्ट बनाते हो, अलग-अलग रेंटल का कॉन्ट्रैक्ट बनाते हो, उसी तरीके से यहाँ पे भी बायर है, सेलर है और दोनों मिलके एक कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं और वहाँ पे हम उस कॉन्ट्रैक्ट का नाम देते हैं। तो इस केस में अगर आप देखें तो कॉन्ट्रैक्ट का नाम क्या है, इसे इंस्ट्रूमेंट भी बोला जाता है, बैंक निफ्टी एसईपी सितंबर सैंतीस हज़ार आठ सौ पीई, ठीक है, यही चीज़ मैंने यहाँ पे उठा के रखी है। यहाँ पे मैंने रखा है सैंतीस हज़ार आठ सौ पीई, इसे मैंने सेल किया है, बाई मैंने अड़तीस हज़ार के पुट को किया है। तो यहाँ पे मैं इसका नाम रखूँगा बैंक निफ्टी एसीपी थर्टी एट थाउजेंड और इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है, पीई। बिल्कुल यही नाम है, हाँ बिल्कुल यही नाम है, ये मैंने यहाँ डाल दिया। अब क्या हो गया, सबसे पहली चीज़ क्या आपने सीखी, एक आपने सीखा अंडरलाइन क्या है, दूसरा आपने क्या सीखा कॉन्ट्रैक्ट नेम क्या है, तीसरा हर कॉन्ट्रैक्ट की एक्सपायरी डेट होती है। घर का रेंटल एग्रीमेंट आप बनाते हैं, डेट रखते हैं ना कब तक ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा, ठीक है। घर खरीदने के लिए एडवांस देते हैं और एग्रीमेंट टू सेल बनाते हैं, उसमें भी डिफाइन होता है कि ये दस परसेंट मुझे बंदा दे रहा है पैसा मेरा घर खरीदने के लिए और बाकी का नाइन्टी परसेंट एग्रीमेंट टू सेल के हिसाब से इकतीस दिसंबर तक दे देगा और घर अपने नाम पे लिखवा लेगा। मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट जो एग्रीमेंट टू सेल वाला था वो इकतीस दिसंबर तक वैलिड है। तो ये भी कॉन्ट्रैक्ट है तो इसकी भी वैलिडिटी डेट तो होनी चाहिए कि कब तक वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा, और उस वैलिडिटी डेट को हम क्या बोलेंगे, एक्सपायरी डेट। चूंकि बेसिक ऑप्शन का क्लास है इसलिए मैं ये सारी चीज़ें कवर कर रहा हूँ। तो ये थर्टी एट था, थर्टीएथ सितंबर 2021 है। यहाँ पे मैं पॉज करके इतना आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि एक्सपायरी या कॉन्ट्रैक्ट वैलिडिटी डेट जिसे हम बोल रहे हैं वो इंडिया में पहले तो जनरली मंथली एक्सपायरी ही हुआ करते थे पाँच छः साल पहले तक। मतलब हर ऑप्शंस, हर अंडरलाइन का ऑप्शन महीने के अंत में एक्सपायर होता था लास्ट थर्सडे को। हर महीने के लास्ट थर्सडे को मंथली कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होता था। अब वीकली कॉन्ट्रैक्ट भी हैं निफ्टी में, बैंक निफ्टी में। तो बैंक निफ्टी में अभी जब मैं ये ट्रेड लिया आपके सामने, ये 27 दिसंबर सितंबर है, आखिरी हफ्ता है महीने का, तो इस बार वीकली कॉन्ट्रैक्ट और मंथली कॉन्ट्रैक्ट दोनों एक ही होंगे और वो है 30 सितंबर। और ये 30 सितंबर कुछ भी नहीं, सितंबर का आखिरी बृहस्पतिवार यानी कि थर्सडे है। तो 2021 सितंबर का कैलेंडर अगर मैं डालूं तो आप यहाँ पे क्या देखेंगे, 30 सितंबर एक्सपायरी डेट है, मतलब महीने का आखिरी थर्सडे है। तो एक्सपायरी डेट ये वो डेट है जब ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा। इस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो कुछ भी लिखा हुआ है बायर या सेलर के फेवर में उसको ऑनर कर दिया जाएगा एक्सपायरी टाइम के टाइम। एक्सपायरी टाइम यहाँ पे क्या हो जाएगी, डेट होगा थर्सडे का, दिन होगा थर्सडे का, डेट है थर्टीएथ और टाइम होगा तीन बज के तीस मिनट। ठीक है, तो उस एक्सपायरी डेट आप समझ गए। आप इधर जाएंगे जब एनएसई वेबसाइट पे इक्विटी या डेरिवेटिव मार्केट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बैंक निफ्टी के ऑप्शंस हैं, इनको अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन चेन में दिखेगा कि अलग-अलग एक्सपायरी डेट के आप देख सकते हो कॉन्ट्रैक्ट्स। 30 सितंबर सबसे लेटेस्ट वाला है, उसके बाद 7 अक्टूबर अगले महीने का वीकली एक्सपायरी है, 14 अक्टूबर उसके बाद वाला एक्सपायरी है, 21 अक्टूबर उसके बाद वाला एक्सपायरी है। तो आप ये एक्सपायरी डेट है आप समझ चुके हैं। साथ ही साथ यहाँ पे होता है स्ट्राइक प्राइस, अगला कॉलम यहाँ पे मैंने डाल दिया स्ट्राइक प्राइस। इस केस में हमारा स्ट्राइक प्राइस क्या है, 38,000। ये स्ट्राइक प्राइस का मतलब क्या है मैं आपको अभी पहले लॉट साइज समझाऊंगा, उसके बाद समझाऊंगा। तीसरी चीज क्या होती है, ये होती है लॉट साइज। मतलब इस कॉन्ट्रैक्ट में या हर कॉन्ट्रैक्ट में उस कॉन्ट्रैक्ट की टोटल वैल्यू कितनी होगी वो अंडरलाइंग के कॉन्ट्रैक्ट और लॉट साइज से डिटरमिन होगा। मतलब हर कॉन्ट्रैक्ट जो एनएसई लॉन्च करता है वो एडवांस में बताता है कि इसका लॉट साइज क्या होगा। तो इस केस में जो बैंक निफ्टी का केस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉट साइज 25 है। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, अगर कोई भी ऑप्शंस आप खोलेंगे, चलिए अपने केस में हम लोग 38,000 यहाँ से देख रहे थे, वही खोलते हैं। दूसरे विंडो में मैंने खोला, ये अभी कॉन्ट्रैक्ट ओपन हो रहा है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि लॉट साइज 25 है। तो ये लॉट साइज मैंने 25 रख दिया। स्ट्राइक प्राइस अलग-अलग, अलग-अलग लेवल पे कॉन्ट्रैक्ट बनाए जाते हैं। मतलब बैंक निफ्टी अगर अभी ट्रेड कर रहा है 38,145 पे, तो इसके ऊपर भी 100-100 पॉइंट और इसके नीचे भी 100-100 पॉइंट के लेवल्स पे कॉल और पुट के कॉन्ट्रैक्ट एनएसई बनाकर दे देता है। और उसे हम क्या बोलते हैं कि वो उस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर वो ऑप्शन ट्रेड कर रहा है या उस स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन है और वो ट्रेड कर रहा है। इस एग्जाम्पल को जब इसीलिए मैंने जानबूझ के एग्जाम्पल लिया है ताकि आपको मैं डेफिनेशंस के चक्रव्यूह में ना फंसाऊं, याद करने के चक्रव्यूह में ना फंसाऊं। आप सीधे-सीधे देख लें कि बिहाइंड द सीन हो क्या रहा है।
तो यहाँ पे हमारे पास क्या-क्या है, हमारे पास आ जाता है लॉट साइज 25, स्ट्राइक प्राइस आपको पहले बता दिया मैंने। उसके बाद अब ये ऑप्शन ट्रेड होना शुरू होता है मार्केट में, ट्रेड हो रहा है ऑलरेडी, और उसी दौरान मैंने बाई भी किया और सेल भी किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब जब मैंने बाई किया तो दो सौ इक्यावन रुपये पंद्रह पैसे पे किया। उस प्राइस को मैं नोट करना चाहता हूँ, दो सौ इक्यावन रुपये पंद्रह पैसे पे मैंने क्या किया, खरीदा इसे। दोबारा मैं वेरीफाई करूंगा, दो सौ इक्यावन रुपये पंद्रह पैसे पे खरीदा। अब देखते हैं यहाँ क्या हो रहा है। एक बैंक निफ्टी सितंबर का कॉन्ट्रैक्ट जिसकी एक्सपायरी डेट तीस सितंबर है, अड़तीस हज़ार उसका स्ट्राइक रेट है और लॉट साइज 25 है, ये मैंने खरीदा। तो जब मैं खरीदने जा रहा हूँ, प्राइस पता है मुझे, तो लॉट साइज चूंकि 25 है तो जो प्राइस पे करूँगा मैं वो क्या पे करूँगा, प्राइस इनटू लॉट साइज। तो मतलब छः हज़ार दो सौ अठहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे अगर मेरे अकाउंट में हैं, या इससे बीस पच्चीस पचास रुपये ऊपर, क्योंकि ब्रोकरेज कॉस्ट भी लगेगी, तो मैं इस पुट को खरीद सकता हूं। ठीक है, ओके। अब डेफिनेशन पे आते हैं। अब ये पुट पता है क्या देता है मुझे, अगर मैं इसका बायर हूं, ये पुट मुझे देता है एक राइट, एक अधिकार। ठीक है, अब राइट को समझना पड़ेगा हमें, राइट और ऑब्लिगेशन को समझना पड़ेगा। तो उसके लिए थोड़ा सा मैं रुक करके, हट करके एक एग्जांपल आपको बताता हूँ जो मैंने अभी शुरू किया था बताना। आपके पास या किसी एक के पास एक घर है, एक करोड़ रुपए का घर है, वो उस घर को बेचना चाहता है। बायर आते हैं, उनमें से एक बायर एग्री होता है, मैं इसे एक करोड़ में खरीदूंगा। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये बोलता है कि अगर आपको किसी भी तरीके की खरीद बिक्री करनी है तो आप आएंगे मेरे ऑफिस में, इसकी रजिस्ट्री कराएंगे। गुड़गांव में ये रजिस्ट्री कॉस्ट आठ परसेंट है, आप वो सरकार को जमा करेंगे, रेवेन्यू डिपार्टमेंट को, और सरकार जिम्मेदारी लेगी कि इस ट्रांजैक्शन को वैलिड करके सेलर से बायर की तरफ प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर दे। ऊपर से और भी खर्चे थोड़े बहुत होंगे, कुछ और भी फीस लगती है। ठीक है, तो क्या हुआ, बायर ने सेलर से खरीदना है, मगर एक छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है, तुरंत के तुरंत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो सकता है डेट ना दे कि आप बहुत सारे लोग प्रॉपर्टी खरीदने आ रहे हैं तो कल के कल आपने इनको पैसे दिए और ले लिए, ऐसा हो नहीं सकता। अब क्या हुआ, डेट मिलने वाली है मान लो एक महीने बाद की, और इस एक महीने में वो एक करोड़ का घर चला जाता है सवा करोड़। सडनली मार्केट में प्राइस रियल एस्टेट में बूम हो जाती है और किसी कारण से वो एक करोड़ की जगह उसको एक बूम नहीं भी होती है, कोई दूसरा बायर मिल जाता है जो रेडी है एक करोड़ दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख कुछ भी देने के लिए, एक करोड़ से ऊपर। तो ये जो नया वाला बायर आया है वो अगर अच्छा ऑफर देता है तो सेलर सोचेगा मैं क्यों इसको दूं, लेकिन वो डील कर चुका है। तो वो डील अगर कर चुका है एक दूसरे बायर के साथ जो एक करोड़ देने वाला था, तो इस आदमी का ऑब्लिगेशन बनता है सेलर का कि वो उसे दे। लेकिन सिर्फ जबानी जंग से होगी नहीं, सिर्फ जबानी प्रॉमिस से होगी नहीं, और चार गवाह ला के भी नहीं होगा, तो कॉन्ट्रैक्ट बनाया जा सकता है। दूसरे कारण और भी हो सकते हैं। एक कारण ये भी हो सकता है कि इस बायर के पास पूरे पैसे ना हो, अभी बैंक से लोन लेने वाला है, पैसे थोड़े अरेंज करने वाला है, दो महीने में उसके पैसे आने वाले हैं, तो वो छः महीने में एग्री करता है मैं छः महीने में सारे पैसे आपको दे दूंगा और ये घर खरीद लूंगा, मगर अब आप इस घर को किसी और को बेचोगे नहीं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलता है ठीक है, आप ये भी कर सकते हो, यहां पे आपको आप दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट टू सेल करना पड़ेगा। अब एग्रीमेंट टू सेल क्या है? Agreement to sell government of India ये बोलता है कि बायर सेलर को दस परसेंट पैसे एडवांस में दे दे और एक पांच सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पे दोनों एग्रीमेंट कर लें। क्या होगा उस एग्रीमेंट में लिखा हुआ? उस एग्रीमेंट में लिखा होगा ये प्रॉपर्टी जो यहां पे लोकेटेड है बिलोंग करती है इस सेलर की, जो तैयार हो चुका है इसे बेचने के लिए एक करोड़ रुपए में, और ये बायर हैं जो खरीदेंगे इसे एक करोड़ रुपए में, मगर अभी जमा कराएंगे दस परसेंट एडवांस, और ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड रहेगा इकतीस दिसंबर तक, जो अभी से छह महीने बाद का समय है। तो बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो इकतीस दिसंबर से पहले कोर्ट से डेट लेकर बाकी के नब्बे परसेंट पैसे इन्हें जमा करा के प्रॉपर्टी अपने नाम लिखवा ले। ठीक है, ये बायर का राइट बन गया। अब वो प्रॉपर्टी एक करोड़ से दो करोड़ की भी जाए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके राइट को प्रोटेक्ट करेगी, क्योंकि पांच सौ रुपए के स्टैम्प पेपर पे ये एक करार, ये एक एग्रीमेंट हो गया। ठीक है, तो यहां पे इस बंदे का राइट हो गया बायर का कि अब बस इसे पैसे अरेंज करने हैं और खरीद लेना है, और सेलर का ऑब्लिगेशन हो गया कि he is obliged that he will fulfil, he will honour this contract. ये करेगा ऑनर उस कॉन्ट्रैक्ट को, ऑब्लाइज्ड है वो, पैसे लेने बाकी हैं, स्टैंप ड्यूटी बायर भर देगा, घर अपने नाम करा लेगा। अब बात करते हैं फिर से उन दो सिनेरियोज की। एक सिनेरियो, प्रॉपर्टी का प्राइस एक करोड़ से सवा करोड़ चला गया, इस बंदे का राइट है, तो उस राइट के तहत इस राइट को यूज करके वो सेलर को पकड़ सकता है, कोर्ट में घसीट सकता है और ये प्रॉपर्टी उसके नाम हो जाएगी। लीगल प्रोसेस की अगर हम बात करें तो कोर्ट में बाकी का 90 लाख रुपया जमा कराकर वो प्रॉपर्टी कोर्ट सीधे सीधे रजिस्टर कर देगी इसे, ये लीगल है, ठीक है। दूसरा, ये भी तो हो सकता है कि वो 1 करोड़ की प्रॉपर्टी 90 लाख ही रह जाए, या 6 महीने में प्रॉपर्टी के प्राइस गिर जाए और 75 लाख रह जाए। अब बायर को क्या लगेगा, मैंने तो 10% दिए, मैंने 10% दिए, अब प्रॉपर्टी 75 लाख की है, मैं और 90 दूंगा तब जाके प्रॉपर्टी मेरे पास आएगी, और ओपन मार्केट में 75 की ही बिक रही है। तो बायर सोच सकता है, दिमाग लगा सकता है। क्या दिमाग लगा सकता है, मैं क्यों, मैं तो चलो 25 लाख का नुकसान लेने वाला था, 1 करोड़ की प्रॉपर्टी थी, 75 रह गई है, 25 लाख का नुकसान तो मेरा हो गया है या ले होने वाला है अगर मैं 90 लाख दे करके लेता हूं तो। और दूसरा तरीका यह है कि मैं इस महाशय को जिनसे मैं खरीदने वाला हूं बाकी के 90% 90 लाख देने की बजाय मार्केट से जाकर सिर्फ 75 लाख में ही वो प्रॉपर्टी खरीद लूँ। वो प्रॉपर्टी मतलब उसके आसपास की प्रॉपर्टी। मैं बात कर रहा हूँ बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड रियल एस्टेट की, एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, उसमें एक फ्लैट है, उस फ्लैट की मैं बात कर रहा हूँ। उस फ्लैट में अगर एक फ्लैट 75 लाख का मिल रहा है तो दूसरा भी उतने का ही मिलेगा सेम साइज़ का। तो यहाँ पे बायर क्या बोल सकता है, यहाँ पे बायर ये बोल सकता है कि मैं नहीं लेने जा रहा ये प्रॉपर्टी अब। तो देखेंगे कि उस कॉन्ट्रैक्ट में आप अगर सेलर रिफ्यूज करता है तो बायर, तो बायर उसे कोर्ट में घसीट सकता है। अब समझने की कोशिश करते हैं कि क्या एक बार इस सेलर ने कमिटमेंट अगर कर दी और बायर ने भी कमिटमेंट करी है तो क्या सेलर कोर्ट में घसीट सकता है बायर को? किस लिए? अपना नुकसान कम करने के लिए कि भाई मैंने तो इन्हें दे दिया था 1 करोड़ में, हमारा 1 महीने पहले या 6 महीने पहले करार हो चुका था, अब इन्हें खरीदना ही पड़ेगा। क्या कर सकता है? आप सोचें इसके ऊपर एक बार। देखिए, कोर्ट में घसीट कर कोर्ट जीतना या हारना पूरा पता है किस चीज़ पे डिपेंड करता है? सिर्फ एक ही चीज़ पे डिपेंड करता है और वो है जो नेचुरल फैक्टर है। तो कानून, लॉ भी कुछ इस तरीके से बने होते हैं जो बहुत अलाइन करते हैं नेचुरल बिहेवियर के ऊपर। ये कोर्ट में घसीट तो सकता है मगर कभी जीत नहीं सकता। उसे 10% जो एडवांस मिले हैं ना, बस वो एडवांस उसका हो जाएगा।
वो पैसे उसके हो जाएंगे, वो उसे लौटाने की ज़रूरत नहीं है। पता है क्यों? क्योंकि बायर सीधे सीधे बोल सकता है कि भाई मेरे पास नहीं हो पाया पैसे अरेंज, इकोनॉमी ख़राब हो गई, मैं जॉब लूज़ कर गया, मेरे पास नहीं है नब्बे, मतलब वो झूठ ही बोल रहा होगा, हो सकता है, लेकिन वो ये झूठ भी सच दिखेगा कि हाँ हो सकता है पैसे की प्रॉब्लम किसे भी हो सकती है, आने वाले समय में कोई भी अपने बिजनेस में नुकसान कर सकता है, जॉब जा सकती है उसकी। तो अब उसने जो डिपॉजिट जमा कराया था वो जब्त हो गया, बाकी उसे देने की ज़रूरत नहीं है और कोर्ट में शायद उसका कुछ भी नहीं होगा। ऑब्वियसली लॉ है, मैं लॉ का एक्सपर्ट नहीं हूं, आपको समझाने की बस इतनी कोशिश कर रहा हूं कि एक ही कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो पार्टीज के पास अलग-अलग राइट्स होती हैं और अलग-अलग ऑब्लिगेशन होते हैं। इस घर वाले एग्जाम्पल में बायर के पास राइट है और सेलर ऑब्लाइज्ड है, उसके कुछ ऑब्लिगेशंस हैं। ठीक है, कब? जब प्रोडक्ट की डिलीवरी करनी है तब। उस केस में घर था, यहां पे होगा अंडरलाइंग। ऑप्शन मार्केट में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है, क्योंकि ये है तो at the end of the day contract he. Buyer of the option के पास होता है राइट और सेलर ऑफ द ऑप्शन होता है ऑब्लाइज्ड, उसे करना है ऑब्लिगेशन देना है, उस ऑब्लिगेशन को फुलफिल करना है। तो अब मैंने जब आपको बताया कि ये पुट ऑप्शन है, शायद फिर से ये क्लास काफ़ी लंबा होने जा रहा है क्योंकि मैं ये राइट ऑब्लिगेशंस में घुस गया, क्योंकि मैं जानता हूँ ऑप्शंस जब भी मैंने सिखाया है लोगों को लाइव क्लासेस में भी कई बार रिपीट करना पड़ा है मुझे ये राइट और ऑब्लिगेशन को समझाने के लिए, इसलिए मैंने आपका चार पाँच मिनट एक्स्ट्रा ले लिया। वापस आते हैं एग्जाम्पल में। कॉन्ट्रैक्ट नेम क्या है? Bank Nifty September 38,000 put, 38,000 का स्ट्राइक प्राइस है। इसका मीनिंग अब समझ में आएगा आपको जब आप राइट और ऑब्लिगेशन समझ चुके हो। तो यहां पे बायर ऑफ द ऑप्शन को क्या मिलता है? एक राइट। पता है पुट ऑप्शन के केस में क्या राइट मिलता है? पुट ऑप्शन के केस में राइट ये मिलता है कि भैया आप ये डिपॉजिट जमा करा दो, बाई करते वक्त पुट ऑप्शन का आपको दो सौ इक्यावन प्राइस चल रहा था, 25 का लॉट है, छह हजार दो सौ अठहत्तर रुपये दो पचहत्तर पैसे आपको मिलेगा एक राइट, और वो राइट होगा कुछ ऐसा कि बायर एक्सपायरी के दिन बैंक निफ्टी को अड़तीस हजार में सेलर को बेच सकता है। अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि बैंक निफ्टी चाहे जिधर भी हो, बैंक निफ्टी या तो उनचालीस हज़ार चला जाए या बैंक निफ्टी पैंतीस हज़ार चला जाए, जहां जाना है बैंक निफ्टी को जाए, क्योंकि वो तो मार्केट है, बैंक निफ्टी वहां जाएगा और जब वहां वो जाएगा तो बैंक निफ्टी को सेलर को ये बायर बेच सकता है। बायर के पास राइट है तो वो फोर्स कर सकता है सेलर को। क्या फोर्स कर सकता है कि भाई तुम्हें मुझसे बैंक निफ्टी अड़तीस हजार में ही खरीदनी पड़ेगी। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर बैंक निफ्टी थर्टी नाइन थाउजेंड चला गया तो जो बायर है, हाइपोथेटिकली बायर कोई चीज मार्केट में उनचालीस हजार की बिक रही है, क्या वो अड़तीस हजार में सेलर को बेचेगा? सेलर कौन है अभी? अभी तो सेलर ऑप्शन का है, और जो ऑप्शन का सेलर है उसको ये अंडरलाइन के सेलिंग से आप कंफ्यूज नहीं करेंगे। यहां पे सेलर जो ऑप्शन का है वो पार्टी एक हो गई, बायर एक पार्टी हो गई। बायर के पास राइट है और राइट ये है कि वो बैंक निफ्टी को बेचेगा उसे अड़तीस हजार पे। तो अगर बैंक निफ्टी उनचालीस हजार चली जाती है, कब तक? एक्सपायरी तक। अगर बैंक निफ्टी उनचालीस हजार चली जाती है तो ये अड़तीस हजार में नहीं बेचेगा। वो सीधा सीधा अगर उसे बैंक निफ्टी बेचना ही है, शॉर्ट ही करना है, तो वो मार्केट में उनचालीस हजार में शॉर्ट करेगा, वो अड़तीस हजार में इसे क्यों देगा? लेकिन अगर बैंक निफ्टी एक्सपायरी तक तीस हजार पैंतीस हजार पे चली जाती है तो वो जरूर अड़तीस हजार में सेलर को बेचेगा, पुट सेलर को, कि भाई पैंतीस हजार चल रहा है रेट, इसे मैं अड़तीस हजार में बेच दूंगा, मार्केट से पैंतीस हजार में खरीद लूंगा, तीन हजार का सीधा सीधा मेरे पास प्रॉफिट है। तो अगर मेरे पास सीधा सीधा प्रॉफिट है तो मैं इसे जरूर बेचूंगा। तो यहां पे आपने क्या देखा? यहां पे देखा कि बायर एक राइट को एग्जीक्यूट करने वाला है अलग-अलग टाइम पे एक्सपायरी के दिन। तो अगर ये नीचे जाता है बैंक निफ्टी यहां से, जो कि अभी लेट से ट्रेड कर रहा है, अंडरलाइन ट्रेड कर रहा है, फ्यूचर ट्रेड कर रहा है नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट ऊपर अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में। मैंने जानबूझ के क्लास कुछ इस तरीके से किया है कि मार्केट बिल्कुल क्लोजिंग पे हो तो मैं ये एग्जाम्पल लूँ और आपको सिखाऊं कि सिर्फ एक्सपायरी नहीं, रियल टाइम मार्केट में भी क्या होता है। एक दूसरा, बिल्कुल डे क्लोजिंग की तरफ क्या होता है। तो मैं उस एग्जाम्पल की तरफ आगे जाऊं उसके पहले अब मैं चाहता हूं कि मैं इस ट्रेड को क्लोज कर दूं दोनों को। क्यों? क्योंकि अभी तीन मिनट में मार्केट बंद हो जाएगा। जब मार्केट बंद हो जाएगा तो मैं ट्रेड क्लोज करके प्रॉफिट कैसे लॉस कैसे होता है वो आपको बता नहीं पाऊंगा। तो मैं एक बार के लिए मैं एग्जिट करता हूं। सबसे पहले मैंने जो सेल किया हुआ है उसे बाय बैक कर लेता हूं और जो बाय किया हुआ है उसे मैं सेल कर देता हूँ। अभी ये एग्जाम्पल मैंने सेट करके रखा हुआ था कि अड़तीस हज़ार के पुट को मैंने खरीदा था और दूसरा जो है मेरे पास सैंतीस हज़ार आठ सौ का पुट, इसे मैंने बेचा था, तो वो बेचने वाले एग्जाम्पल में हम लोग ले लेंगे। तो यहाँ पे एग्जाम्पल में अब आप समझने की कोशिश करेंगे कि दो चीज़ें हो सकती है बैंक निफ्टी के साथ। एक कि बैंक निफ्टी अभी जितने पे भी ट्रेड कर रहा है, लेट्स से ये बैंक निफ्टी मैं एनएससी के ऊपर जाता हूँ और देखता हूँ यहाँ पे कि बैंक निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ पे, अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ पे ये मैंने ले लिया। अब bank Nifty, if you are a buyer of this option and market fall, मतलब बायर हो आप और मार्केट गिर जाती है तो क्या होगा? मार्केट गिर के कहाँ जाती है? अड़तीस हज़ार पे चली जाती है। और कहाँ जा सकती है? सैंतीस हज़ार पे जा सकती है या छत्तीस हज़ार पे जा सकती है। अब क्या होगा, तीनों एग्जाम्पल में देखते हैं और इस एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ जाएंगे कि बायर, पुट बायर को क्या होगा। अब देखिए, अगर ये अड़तीस हज़ार पे ही जाती है और अड़तीस हज़ार का स्ट्राइक प्राइस है तो क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे या मैं इस एग्जाम्पल को कुछ ऐसे ले लेता हूँ कि सैंतीस हज़ार है, छत्तीस हज़ार है और पैंतीस हज़ार है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि अगर ये सैंतीस हज़ार चला जाता है तो इसका प्राइस क्या होना चाहिए दो सौ इक्यावन से? देखिए, आपको एज ए बायर एक राइट मिला है कि आप अड़तीस हज़ार में बेच सकते हो। तो अड़तीस हज़ार में अगर मैं बेच सकता हूं और मार्केट प्राइस सैंतीस हज़ार है तो एक हज़ार पॉइंट का ओवरऑल मुनाफा होता है मुझे। और एक हज़ार का मुनाफा मुझे होता है कितने पे टोटल, मैं इस लॉट साइज से गुना कर देता हूं पच्चीस, तो पच्चीस हज़ार का ऑप्शन हो जाएगा ये जो अभी है छः हज़ार दो सौ अठहत्तर का। चूंकि आपने ऑप्शन का प्राइस पहले ही दे दिया तो वो इसके अंदर फैक्टर इन हो गया। तो जो आउटकम है इस पुट का वो आपको एक पच्चीस हजार रुपये का एक्स्ट्रा बेनिफिट देगा। तो आप जो टोटल प्रॉफिट बनाओगे वो कितना बनाओगे, पच्चीस हजार, लेकिन जो प्रीमियम आप दे चुके हो उसे आप माइनस करोगे। मतलब अगर बैंक निफ्टी यहाँ से एक हज़ार एक सौ सड़सठ पॉइंट नीचे गिरती है और आप इस ऑप्शन के बायर हो तो एक्सपायरी के टाइम पे आप इतने का प्रॉफिट बनाओगे। अगर छत्तीस हज़ार चली जाती है तो ये प्रॉफिट और बढ़ जाएगा। कैसे बढ़ जाएगा? फिर से सेम है, मैंने अड़तीस में बेचना है, छत्तीस हज़ार चला जाता है, लॉट साइज पच्चीस का है, आउटकम टोटल पचास हज़ार का बन जाएगा और मेरा जो प्रॉफिट है वो पचास हज़ार माइनस फिर से जो प्रीमियम मैंने पे किया है वो रहेगा। आप देख रहे हैं सीधे सीधे पच्चीस हज़ार रुपये और प्रॉफिट बढ़ गया जैसे ही ये हज़ार पॉइंट गया। पैंतीस हज़ार पे ये प्रॉफिट और बढ़ जाएगा। आप देखें क्या हो जाएगा, अड़तीस हज़ार माइनस पैंतीस हज़ार इंटू ट्वेंटी फाइव। आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे? आप यहाँ देख रहे हैं कि ये प्रॉफिट और बढ़ गया है। तो जैसे जैसे मार्केट बढ़ती है, नीचे की तरफ गिरती है, पुट ऑप्शन पैसा बनाता है। मतलब अगर आप पुट ऑप्शन के बायर हो तो आपका मुनाफा तब होगा जब आपका अंडरलाइंग धड़ाम से गिरेगा। जितना ज़्यादा गिरेगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो पुट के साथ क्या होगा, बायर के साथ, वो भी देख लेते हैं ऊपर कहाँ तक जा सकती है। शुरू करते हैं फिर से, अड़तीस हज़ार पाँच सौ चली जाएगी, या मैं तो बोलूँगा अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ है ना, हम लोग शुरू करते हैं अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ से सिर्फ एक पॉइंट ऊपर चली जाती है, अड़तीस हज़ार एक सौ अड़सठ, फिर चली जाती है उनचालीस हज़ार, या चली जाती है चालीस हज़ार। तो देखें कि क्या होगा। अब देखिए, अगर बैंक निफ्टी अड़तीस हज़ार एक सौ अड़सठ पे क्लोज होती है, कब? एक्सपायरी के टाइम, तो जो पुट का बायर है उसे राइट मिला है अड़तीस हज़ार पे सेल करने का। मार्केट में ऑलरेडी रेट है अड़तीस हज़ार एक सौ अड़सठ का, तो कोई चीज़ अगर महँगी है तो उसे वो सस्ती में क्यों सेल करेगा? तो जो राइट उसे मिला था उस राइट को वो जाने देगा। मतलब अगर घर पचहत्तर लाख में अवेलेबल है तो जो राइट उसे मिला है वो उस राइट को यूज क्यों करेगा नब्बे लाख दे करके उस घर को लेने के लिए? वो उस राइट को जाने देगा। तो नुकसान क्या होगा? वही दस लाख जो उसने एडवांस पे किया था। इस केस में क्या है वो? प्रीमियम। तो यहाँ पे वो उस राइट को यूज नहीं करेगा और जीरो बचेगा, तो उसका जो नुकसान है, वो जो प्रीमियम दिया उसने, वो प्रीमियम उसका नुकसान हो जाएगा। मतलब आप क्या देख सकते हैं यहाँ कि अगर एक पॉइंट ऊपर भी बंद हुआ जितना अभी चल रहा है उससे, तो बैंक निफ्टी का ऑप्शन वाला बंदा जो बाय किया है पुट, वो लॉस बनाएगा। उनचालीस हजार जाएगा, सेम केस। चालीस हजार जाएगा, सेम केस। महँगी है, मैं सस्ती में क्यों बेचूंगा, उसे बेचने का अधिकार मिला था, वो नहीं बेचेगा। तो सारे केसेस में आप देखोगे कि सेम 6200 इस फॉर्मूले में अगर मैं ज़ीरो के अगेंस्ट ये डालूं हर बार, क्योंकि ये ज़ीरो ही रहेगा, तो आप देखेंगे कि ये मैक्सिमम लॉस जो है पुट बायर का, वो जो प्रीमियम दिया है उसने, वो उसका होगा। तो अभी तक जो आपने समझा वो ये कि पुट ऑप्शन जो है वो बायर को एक राइट देता है कि वो अंडरलाइंग को एक्सपायरी के टाइम पे बेच सके, कितने पे, जो स्ट्राइक राइट है, स्ट्राइक प्राइस है उस पे, कितनी क्वांटिटी बेच सके, जो लॉट साइज है उसके बराबर। और जब वो करता है तो आपने क्या देखा, अगर मार्केट ऊपर रहती है, ये अड़तीस हज़ार एक सौ अड़सठ भी नहीं, अगर मार्केट गिर भी जाती ना और गिरने के बाद ये अड़तीस हज़ार एक भी रहती तो भी स्ट्राइक प्राइस तो अड़तीस हज़ार का है, और अड़तीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस पे भी, भी वो इस राइट को एक्सरसाइज नहीं करेगा। मार्केट में महँगी है तो वो सेलर को, पुट सेलर को सस्ती क्यों बेचेगा, तो वो नहीं बेचेगा। एक पॉइंट भी स्ट्राइक प्राइस के ऊपर है तो वो जीरो होगा। जो भी प्रीमियम लिया है उसने, प्रीमियम दिया है ये ऑप्शंस को बाई करते वक्त, वो उसका मैक्सिमम लॉस होगा। लेकिन अगर मार्केट एक तरफ से धड़ाम से गिरती है तो क्या होगा, तो वो अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग प्रॉफिट बनाता रहेगा। दूसरी तरफ अगर मैं एक बात करूँ यहाँ पे कि भाई प्रीमियम तो उसने दे दिया, तो गिरने के लिए तो अड़तीस हज़ार एक सौ अड़सठ से मार्केट गिर करके अड़तीस हज़ार एक तक आ सकती है, स्ट्राइक प्राइस के जस्ट ऊपर रख सकती है और तब भी नुकसान होगा उसे। तो कौन सा वो पॉइंट है जहाँ तक कम से कम बैंक निफ्टी को नीचे जाना होगा जिससे कि ये ऑप्शन बायर किसी भी हालत में लॉस ना बनाए। तो मैं आपको बोलूंगा कि वो जो ब्रेक इवन पॉइंट होगा उसे अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि जो स्ट्राइक प्राइस है उस स्ट्राइक प्राइस से जो प्राइस उसने ऑप्शन को दिया है उसको अगर मैं घटा दूं तो ये जो लेवल निकल के आएगा वो उसका कौन सा लेवल होगा, ब्रेक इवन लेवल होगा। मतलब बैंक निफ्टी जो कि अभी, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं आपकी सहूलियत के लिए, बैंक निफ्टी जो कि अभी अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ पे ट्रेड कर रही है, वो वहां से अगर सैंतीस हज़ार सात सौ अड़तालीस दशमलव आठ पाँच तक आती है तब तक ये आदमी को कोई नुकसान नहीं होगा। कैसे? क्योंकि अगर ये इतने की आ गई तो वो बंदा जिसने बाई कर रखा है पुट, उसे जो मिला है राइट अड़तीस हज़ार में बेचने का, वो अड़तीस हज़ार में बेचेगा, मार्केट में सैंतीस हज़ार सात सौ अड़तालीस का है, वो खरीदेगा, दो सौ इक्यावन रुपये पचास पैसे उसके बनेंगे। और ये दो सौ इक्यावन रुपये पचास पैसे कितने बनेंगे, किसके ऊपर बनेंगे, पच्चीस के लॉट पे बनेंगे। तो अगर ये पच्चीस के लॉट पे बनेंगे तो आप देख सकते हैं कि दो सौ इक्यावन यहाँ भी है, दो सौ इक्यावन यहाँ पे भी है और यहाँ पे उसे कोई नुकसान नहीं होगा। मगर इस प्रोसेस में बैंक निफ्टी को एक सौ सड़सठ पॉइंट यहाँ और दो सौ इक्यावन पॉइंट यहाँ, यानी कि एक सौ सड़सठ प्लस दो सौ इक्यावन कुल मिला के चार सौ अट्ठारह पॉइंट नीचे गिरना पड़ेगा अभी के लेवल पे, तब जाकर के वो ब्रेक इवन पे आएगा, अदरवाइज उसे एक नुकसान होगा और वो नुकसान होगा प्रीमियम के बराबर। अब सबसे बड़ी बात कि ये कब की बात कर रहे हैं हम लोग, ये बात हम लोग कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट के एक्सपायरी की। कॉन्ट्रैक्ट का एक्सपायरी जो कि लास्ट थर्सडे है, तो वो लास्ट थर्सडे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एक्सपायरी थी उसके हिसाब से था। और एक सेकंड का आप मुझे समय देंगे यहाँ पे, तो वो एक्सपायरी डेट के हिसाब से जो भी अभी तक हुआ है वो एक्सपायरी डेट के हिसाब से मैंने आपको बताया है। मगर, मगर हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि एक्सपायरी डेट तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है। कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन दोनों दो तरीके के होते हैं, एक अमेरिकन ऑप्शन होता है और एक यूरोपियन ऑप्शन होता है। ये जो आप ई देख रहे हो, पी ई और सी ई, ये डिनोट करता है कि ये यूरोपियन ऑप्शन है। और यूरोपियन ऑप्शन में क्या होता है, यूरोपियन ऑप्शन में आप ऑप्शन को कभी भी बाई सेल कर सकते हो, अपने राइट को आप एग्जीक्यूट नहीं कर पाओगे। राइट का एग्जीक्यूशन आप कब करोगे, एक्सपायरी के टाइम पे। तो राइट के एग्जीक्यूशन के हिसाब से मैंने आपको ये बना के बताया था। अब हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा एक्सरसाइज जो हमारा था उसे हम कंप्लीट करते हैं और इस स्ट्राइक प्राइस पे वो बेच पाएगा जो कि इसका ब्रेक इवन पॉइंट है और 25 का लॉट है तो इससे कोई फ़ायदा कोई नुकसान नहीं होगा, मगर ये ब्रेक इवन पॉइंट करीब करीब 400-500 पॉइंट नीचे है, तो पुट ऑप्शन वाले को, बायर को ज़रूर पैसे मिलते हैं अगर मार्केट नीचे जाए, लेकिन मार्केट एक अच्छे खासे नीचे लेवल पे जाना पड़ेगा। कितनी बार जाएगा कितनी बार नहीं जाएगा किसी भी पता नहीं है, पता करना सीखना पड़ेगा आपको। तो जब आप ये पुट ऑप्शन बाई करने जाओगे तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा। कैसे आप इससे कुछ सेंस निकालोगे वो मैं इसी क्लास में आपको बताऊंगा, लेकिन फ़िलहाल ये आपका पुट ऑप्शन का डेफिनेशन था। Behind the scene put option में क्या होता है वो था। अगले क्लास में मगर, मगर बीच में, बीच में ही मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यहाँ पे मैं पुट ऑप्शन का जब बायर था तो आपने देखा कि मैं बीच में ही बाय करके फिर उसे वापस सेल कर दिया और यहाँ पे मुझे नौ सौ एक रुपये का नुकसान हो गया। उस समय जब मैंने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, बैंक निफ्टी पॉइंट एट परसेंट ऊपर था, मतलब करीब करीब अड़तीस हजार आठ सौ, अड़तीस हजार एक सौ पचास के ऊपर ये ट्रेड कर रहा था। वहां से करीब करीब सत्तर पॉइंट ऊपर गया है, अस्सी पॉइंट, और यहाँ पे ये दो सौ बीस रुपये का रह गया। ये जो मैंने दो सौ इक्यावन का लिया था ये रह गया कितने का, ये रह गया दो सौ बीस का। और जब ये दो सौ बीस का रह गया तो कोई चीज़ मैंने अगर ढाई सौ में ख़रीदी है और वो चीज़ दो सौ बीस की रह गई तो सर्टेनली मुझे नुकसान होगा। और वो मेरा जो नुकसान होगा वो कितने का होगा, एक बार यहाँ पे ही प्राइस को मैं डाल देता हूँ। लास्ट, लास्ट ट्रेडेड प्राइस नहीं, मेरा ट्रेड प्राइस, ठीक है। तो मेरा ट्रेड प्राइस इस बाई वाले में जो है वो क्या है, दो सौ बीस रुपये है। दो सौ बीस रुपये नहीं है, अगर आप देखें यहाँ पे तो दो सौ बीस रुपये अभी मार्केट बंद हो गया है तब वो दो सौ बीस गया है। मेरा कितने पे हुआ था मैं ये आपको यहाँ से दिखा सकता हूँ। मैंने अड़तीस हज़ार की पुट को बाई किया था, अभी सेल कर दिया दो सौ पंद्रह रुपये दस पैसे में। तो मेरा जो प्राइस है वो दो सौ पंद्रह रुपये दस पैसे हो गए। और जब ये दो सौ पंद्रह रुपये दस पैसे हुआ तो मैंने महंगा खरीदा, सस्ते में मुझे बेचना पड़ा, तो ज़रूर ही मुझे नुकसान होगा। तो ये सेल प्राइस है minus buy price into lot size.
ये नौ सौ एक रुपये पच्चीस पैसे का मुझे नुकसान हुआ ये क्लास रिकॉर्ड करने के चक्कर में। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये तो मैं एक एग्जाम्पल की तरह आपको बिहाइंड द सीन होता क्या है वो बताने की कोशिश कर रहा था। नौ सौ एक रुपये पच्चीस पैसे सेम इसी लॉस की मैं बात कर रहा हूं। तो क्या हुआ यहां पे? यहां पे हुआ कि मैंने एक पुट ऑप्शन खरीदा, मार्केट ऊपर गई, मैं इंतजार नहीं किया एक्सपायरी तक, मैं एक क्लास रिकॉर्ड करने के हिसाब से एक एग्जाम्पल लिया था, मैंने नौ सौ एक रुपये पे उसे के लॉस पे उसे बेच दिया और मार्केट बंद होने से पहले बेच दिया। मार्केट जब बंद हुआ तो इसकी प्राइस थोड़ी ऊपर चली गई। क्यों? क्योंकि हो सकता है जब मैं बेच रहा था तब मार्केट ज़्यादा ऊपर था, वहां से बैंक निफ्टी थोड़ा नीचे आया, और जब, जब आपका अंडरलाइंग नीचे आएगा पुट ऑप्शन का प्राइस बढ़ेगा, वही इस चीज़ में मैंने आपको दिखाया था। ठीक है, तो मैं एक्सपायरी तक का वेट करके अपने राइट को एग्जीक्यूट कर सकता हूं या बीच में बाई सेल करके ट्रेडिंग कर सकता हूं। ये एक एग्जाम्पल था ऑप्शन बायर की तरफ से। अब इसी एग्जाम्पल में मैंने एक सेल करके भी दिखाया था, देखते हैं सेलर के हिसाब से क्या होता है। सेल कौन सा किया था हम लोगों ने? सैंतीस हजार आठ सौ। तो सैंतीस हजार आठ सौ का क्या था? पुट था। क्या किया था मैंने? इसे सेल किया था। कितनी क्वांटिटी? माइनस पच्चीस क्वांटिटी, क्योंकि लॉट पच्चीस का है। स्ट्राइक प्राइस क्या है इसका? सैंतीस हजार आठ सौ। अब ये सेलर पर्सपेक्टिव से देखते हैं। यहाँ पे हम कौन से पर्सपेक्टिव से थे? यहाँ पे हम बायर पर्सपेक्टिव से थे। हमने डिसाइड किया था कि अगर ये ऑप्शन हम बाई करते हैं तो बिहाइंड द सीन क्या होता है। अब पुट पर्सपेक्टिव की तरफ से देखते हैं, ये हमने सेल किया। अब क्या हो सकता है? मैं इस ऑप्शन का सेलर हूं और मार्केट गिर सकती है। कितनी मार्केट थी हमारी? हमारी मार्केट थी अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ, बैंक निफ्टी अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ जब मैंने ये किया था। अब अगर मार्केट गिरती है तो गिर के कहाँ जा सकती है? मार्केट गिर करके वापस से मैं सेम एग्जाम्पल रखता हूँ, सैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार। अब समझिए इस बात को आप कि आप सेलर हैं तो बायर को आपने राइट दिया है। क्या राइट दिया है? कि वो आपको सैंतीस हज़ार आठ सौ में बैंक निफ्टी बेच सकता है। तो जब सैंतीस हज़ार चली जाएगी और उसके पास राइट है तो वो तो राइट एग्जीक्यूट करेगा, बायर है वो, बायर के पास राइट होता है, सेलर ऑब्लाइज्ड होता है, रियल लाइफ में भी यहाँ पे भी। तो सैंतीस हज़ार आठ सौ में वो आपको अगर बेचता है तो सैंतीस हज़ार आठ सौ माइनस सैंतीस हज़ार एक्चुअल उसका रेट है, पच्चीस की जगह मैं ये अगर करूं तो ज़्यादा बेहतर होगा। क्वांटिटी माइनस फाइव मतलब सेल पोजीशन थी मेरी, ये मैंने डाल दिया। अब आपको हो रहा है बीस हज़ार का नुकसान, लेकिन आप यहाँ पे सेलर थे तो आप प्रीमियम कलेक्ट किए। एडवांस वहाँ पे सेलर दस लाख कलेक्ट करता है, आपके पास ऑब्लिगेशन है, आप यहाँ पे प्रीमियम कलेक्ट करते हैं। पता है कितना? पच्चीस का लॉट है। प्राइस मैं यहाँ पे डालना भूल गया, प्राइस हमारा था, ऑर्डर बुक में जाके देख लेते हैं, जो हम लोगों ने सेल किया था सैंतीस हज़ार आठ सौ वाला, वो एक सौ उन्नासी रुपये पैंतालीस पैसे, one seventy nine point four five, one seventy nine point four five पे मैंने सेल किया। अब सेल किया तो पैसे आएंगे, पैसे आएंगे कितने? लॉट साइज के बराबर, तो चार हज़ार चार सौ छियासी रुपये पच्चीस पैसे आपने प्रीमियम कलेक्ट कर लिया। लेकिन उस राइट के एक्सरसाइज होने के कारण आपको बीस हज़ार का फटका पड़ने वाला है, लेकिन लॉस जो आपका होगा वो होगा बीस हज़ार का फटका पड़ा, चार हज़ार चार सौ छियासी का प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे मैं इसको रेड कर देता हूँ तो ये ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि ये लॉस है, और यहाँ पे इसको मैं ग्रीन करूँगा क्योंकि मुझे पता है कि as a put option seller market अगर ऊपर जाएगी तो मेरा प्रॉफिट होगा, वहाँ पे मैं धीरे धीरे जाता हूँ। तो आपने क्या देखा यहाँ पे, यहाँ पे देखा अगर निफ्टी, बैंक निफ्टी सैंतीस हज़ार गई तो आपको बीस हज़ार का एक नुकसान हुआ, प्रीमियम कलेक्ट कर रखा है तो उससे कम कर दिया, फिर भी पंद्रह हज़ार का लॉस है। छत्तीस हज़ार अगर गया तो वो सैंतीस हज़ार आठ सौ में वो चीज़ बेचेगा जिसकी मार्केट वैल्यू छत्तीस हज़ार है, आपको बेचेगा, आपको खरीदना पड़ेगा, आप खरीद के रखोगे नहीं उसको मार्केट में, आप बेचोगे ही छत्तीस हज़ार में, आपका होगा यहाँ पे नुकसान और बड़ा पैंतालीस हज़ार का। और नीचे मार्केट जाती है, जितना नीचे जाएगी उतना ज़्यादा आपका नुकसान होते जाएगा। मैंने तीन एग्जाम्पल सिर्फ इसलिए रखा है ताकि बेसिक जो नहीं समझते हैं वो भी समझते चले जाएं कि अगर आपने पुट ऑप्शन बेच रखा है अनलिमिटेड लॉस हो सकता है अगर मार्केट नीचे की तरफ टूटती चली जाए, और प्रीमियम तो आपने हर केस में उतना ही कलेक्ट करके रखा है, तो आपको जितना प्रीमियम ले रखा है आपने उससे आपका नुकसान कम होता जाएगा, बट वो मैक्सिमम ही है चार हज़ार चार सौ छियासी, जैसे वहाँ दस लाख था ना, वो दस लाख ही कम होगा, यहाँ पे चार हज़ार चार आठ चार हज़ार चार सौ छियासी रुपये पच्चीस पैसे ही कम होंगे और आपका नुकसान बढ़ता चला जाएगा हर एक पॉइंट, हर एक हज़ार पॉइंट के बैंक निफ्टी के नीचे जाने पे। तो थोड़ा सा रिवाइज करूंगा मैं, एज ए पुट बायर अगर मार्केट गिरती है, इंस्ट्रूमेंट गिरता है तो आपका प्रॉफिट अनलिमिटेड होता चला जाता है।
लेकिन एज ए सेलर आपका लॉस अनलिमिटेड होते चला जाता है। एज ए बायर आपके लॉस अगर आप देखो तो यहाँ पे आप अगर देखो तो लॉस सिर्फ प्रीमियम के बराबर है, लेकिन एज ए सेलर आपका जो लॉस है वो अनलिमिटेड होते चला जाता है। लेकिन आप एक चीज़ देखो कि ये जो एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, इस एग्जाम्पल में आप देखो कि कम से कम सेलर का जो भी लॉस है, ठीक है ना, उसको ये प्रीमियम कम तो करता है, राइट। और बायर के केस में ये प्रीमियम भी एक लॉस है और मेनली, मेनली वो प्रीमियम जो भी लॉस होता है बायर को, वो अगर आप देखोगे तो बहुत लिमिटेड है, मगर इसके होने की संभावना कितनी है वो भी एक मैटर करता है, समझना पड़ेगा हमें, आगे वाले क्लासेस में हम लोग समझेंगे। लेकिन ये चीज़ को मैं बीच में इसलिए ला रहा हूँ या बता रहा हूँ ताकि सिर्फ एक ये वीडियो देखकर आप एक जजमेंट ना बनाकर सीधे-सीधे पुट ऑप्शन बाइंग में स्पेकुलेट करना या गैम्बल करना शुरू करें कि भाई क्या फ़र्क पड़ेगा, छः हज़ार रुपये का तो लॉस है जो प्रीमियम दिया है मैंने, प्रॉफिट तो कुछ भी हो सकता है। तो एक बार अपने किस्मत पे भरोसा रखकर बहुत सारे पुट बाई करके देखते हैं। मैं आपको यहीं पे बताना चाहता हूँ कि एज ए बायर आपकी प्रोबेबिलिटी जीतने की बहुत कम होती है और वो आगे के क्लासेस में हम सीखेंगे। तो अभी आधे अधूरे नॉलेज के साथ ना तो आप बायर बनोगे ना आप सेलर बनोगे। अगर आपका नॉलेज पक्का हो जाएगा तो बायर और सेलर दोनों रहते हुए पैसे आप बना सकते हो एज ए ट्रेडर। आऊँगा मैं वहाँ पे, बट पहले ये ख़त्म करता हूँ लेक्चर। तो एज ए पुट सेलर अब क्या होता है, नीचे जाने पे हाँ नुकसान बढ़ते चला जाता है, प्रीमियम से कम होता है थोड़ा। एज ए सेलर अगर मार्केट ऊपर जाता है, ऊपर कहाँ तक जा सकता है ये, ये ऊपर चला गया लेट से अड़तीस हज़ार पाँच सौ, उनचालीस हज़ार, चालीस हज़ार। सारे केसेस में आप देखें तो एक ही चीज़ है कि अगर अड़तीस हज़ार पाँच सौ है और मार्केट में उस बायर को राइट मिला है सैंतीस हज़ार आठ सौ पे बेचने का, तो वो इन राइट्स को एक्सरसाइज नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? जो चीज़ वो ओपन मार्केट में अड़तीस हज़ार पाँच सौ की बेच सकता है वो आपको सैंतीस हज़ार आठ सौ में क्यों बेचेगा? नहीं बेचेगा। तो वो उस राइट का कुछ भी नहीं कर पाएगा और उस राइट के अगेंस्ट में उसे कुछ भी नहीं मिलेगा। तो उसे अगर कुछ भी प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, आपका कुछ भी नुकसान नहीं हो रहा है, तो इस राइट के कारण आपका कोई, इस ऑब्लिगेशन के कारण आपका कोई नुकसान नहीं हुआ, तो जो भी प्रीमियम आपने कलेक्ट कर रखा है वो आपका प्रॉफिट हो गया। सारे केसेस में यही होगा, हर लेवल पे आपका जो प्रॉफिट है वो मैक्स प्रॉफिट हो गया और वो मैक्स प्रॉफिट प्रीमियम के बराबर हो गया। तो इस एग्जाम्पल में मैं आपको दो चीज़ें दिखाया हूं। एक ये कि as a put buyer market ऊपर जाने से या नीचे जाने से क्या होता है, और as a put seller market के ऊपर जाने और नीचे जाने से क्या होता है, क्या प्रॉफिट क्या नुकसान होता है। ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो आपकी होनी ही चाहिए। अब ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग अगर हो गई तो आपको ये समझ के चलना पड़ेगा कि ये सब कुछ जो कैलकुलेशन किया है मैंने, ये किया है एक्सपायरी डे के हिसाब से। मगर बीच में चूंकि ये यूरोपियन ऑप्शंस है जो इंडिया में ट्रेड होते हैं, तो आप बीच में भी ऑप्शंस के बाय सेल कर सकते हो। राइट एक्सरसाइज नहीं कर सकते मगर आप बाय सेल कर सकते हो यूरोपियन ऑप्शंस में। तो मैंने यहाँ पे क्या किया था, मैंने यहाँ पे पहले सेल किया था जो चीज़ को एक सौ उन्नासी सेवेंटी नाइन पॉइंट फोर फाइव में, उसे मैंने बाय बैक कर लिया। दस आधे घंटे एक घंटे के इस लेक्चर में शुरुआत की थी सेल करके बाय करने की और एक को बाय करके सेल करने की। तो आपने यहाँ पे क्या देखा, सैंतीस हज़ार आठ सौ में मैंने सेल किया था और सैंतीस हज़ार आठ सौ का पुट मैंने सेल किया था one seventy nine forty five पे, one seventy nine forty five पे। ट्रेड प्राइस फिर से यहाँ पे मैं डालता हूँ, बाय बैक किया है कितने पे, वन फिफ्टी फाइव टेन पे, वन फिफ्टी फाइव टेन पे। इसे मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। क्या होगा, sell price minus buy price, sell किया था, बाय किया कितना, 25 क्वांटिटी। यहाँ पे तो मुझे क्वांटिटी ही रखनी पड़ेगी क्योंकि मैंने सेल प्राइस पहले ले लिया। तो ये 18, इसको मैं कर देता हूँ छः सौ आठ रुपये पचहत्तर पैसे का, छः सौ आठ रुपये पचहत्तर पैसे का मुनाफा हुआ जिस ऑप्शन को मैंने सेल किया था। तो जिस ऑप्शन को मैंने सेल किया उसमें छः सौ आठ रुपये पचहत्तर पैसे का फायदा हुआ। क्यों? क्योंकि उस ऑप्शन की प्राइस नीचे आई। मैंने महंगा बेचा था, सस्ता खरीदा। कैलकुलेशन में मैंने इतना ही किया, sell price minus buy price और क्वांटिटी ऐड कर दी है, 25 क्वांटिटी थी। उल्टा अगर इसको मैं रखना चाहूँ तो ऐसे भी रख सकता हूँ कि जो लास्ट का प्राइस है उसे ले लेता हूँ, माइनस ये प्राइस लेता हूँ और फिर बिल्कुल क्वांटिटी के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूँ माइनस ट्वेंटी फाइव के साथ, तो सिक्स हंड्रेड एट रुपीज़ पचहत्तर पैसे का मेरा प्रॉफिट हुआ इस केस में जहाँ पे मैंने ऑप्शन को सेल किया था। तो आपको देखने को ये मिला कि एक एग्जाम्पल के थ्रू आप समझ गए कि पुट ऑप्शन में आपको कौन से राइट मिलते हैं एज ए बायर और कौन से ऑब्लिगेशन होते हैं आपके ऊपर एज ए सेलर।
अब असली सवाल, असली सवाल अब ये है कि हमें समझना है। मैंने आपको बताया था कि पुट ऑप्शन सीखने के बाद ये बेसिक्स, आपको कॉल ऑप्शन भी मैं सिखाऊंगा, लेकिन आपको मैंने कुछ कुछ चीज़ें दिखाई। बहुत लुक्रेटिव लगता है कि यार मैंने बाई कर लिया, मार्केट बहुत धड़ाम धड़ाम गिरी तो मैं बहुत पैसे बना लूँगा, लेकिन अभी आपको पता नहीं है कि इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, दो परसेंट है, पाँच परसेंट है, दस परसेंट है, बीस परसेंट है। तो हर वो व्यक्ति, हर वो व्यक्ति जो बिना इस प्रोबेबिलिटी को जाने हुए सिर्फ अपने किस्मत को ट्राई करना चाहता है, वो स्पेक्यूलेटर है। सिर्फ इस फॉर्मूले को देख के कि यार नुकसान होगा तो 6278 का ही होगा और प्रॉफिट तो कुछ भी हो सकता है, और जीवन में एक बार मेरा लक चलना चाहिए और मेरे बहुत सारे पैसे बन जाएंगे, 6000 का 68,000 बन जाएगा, ये कौन होंगे? ये वो लोग होंगे जो अपने लक पे यकीन करते हैं और मार्केट को स्पेक्यूलेट करके गैम्बलिंग करते हैं। तो अभी तक बिना प्रोबेबिलिटी जाने, बिना हिस्टोरिकल डेटा देखे, अगर आपने भी ट्रेड किया है इन ऑप्शंस को, तो आप समझ सकते हो कि ये शायद सही रास्ता नहीं है। अभी आपको थोड़ा समय वेट करना चाहिए, रुकना चाहिए, ऑप्शन को अच्छे से समझना चाहिए, ट्रेडिंग सीखनी चाहिए, बैक टेस्टिंग करना चाहिए, अपने नॉलेज का इजाफा करना चाहिए और फिर शुरू करना चाहिए। दूसरा, हर वो व्यक्ति जिसने सिर्फ बेसिक ऑफ ऑप्शंस नहीं, इसके साथ-साथ दूसरी मैथमेटिकल्स मॉडल्स हों, फोरकास्टिंग के मैकेनिज्म हों, राइट, या ये देखकर कि नेचुरली मार्केट का जो माइक्रो स्ट्रक्चर है वो किधर फेवरेबल है, बाइंग की तरफ या सेलिंग की तरफ, अभी ये सब डिसाइड करते हुए हिस्टोरिकल डेटा पे एक ही इवेंट, एक जैसे इवेंट या एक जैसे डेटा को टेस्ट करके देखा हो कि ठीक है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ट्रेड करके हिस्टोरिकली अगर मैंने इस तरीके से बाइंग की होती, सेलिंग की होती, कॉल और पुट को इस तरीके से कंबाइन किया होता, इस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड किया होता, और ये मुझे दिखा रहा है कि हिस्टोरिकली मेरा ये मॉडल 80% ऑफ द टाइम, 90% ऑफ द टाइम मुझे प्रॉफिट देता, तो वो व्यक्ति इसे एज ए बिजनेस ले सकता है। और options trading कुछ भी नहीं बट अपने आप में एक बिजनेस है। मगर उसके लिए जब तक आप हिस्टोरिकल डेटा पे बैक टेस्ट करके अपने मॉडल को प्रूव ना कर लो, आप नहीं कर सकते। तीसरा, देखिए हम लोगों ने अभी तक सब कुछ ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से देखा, मगर एक्चुअली में इन ऑप्शंस की जो ईजाद हुई या जो नीड आई वो आई इंश्योरेंस के तौर पे। ये कुछ ऐसा है कि आपने एक प्रीमियम दे करके एक इंश्योरेंस लेते हो और जिस चीज़ की भी आप इंश्योरेंस लेते हो वो चीज़ अगर डैमेज हो जाती है तो उसके बराबर के वैल्यू का सामान आपको मिलता है, पैसा मिलता है। तो ये ऑप्शंस के जो प्रीमियम है वो उस इंश्योरेंस प्रीमियम के तरफ भी हैं। अगर यहाँ पे किसी को डर है कि बैंक निफ्टी के गिरने से मेरा बहुत नुकसान हो सकता है क्योंकि मैं सारे बैंकिंग के शेयर खरीद के रखा हूँ जो कि कंस्टिट्यूएंट्स हैं बैंक निफ्टी फ्यूचर के, तो उनको एक डर हो सकता है कि मेरा 25 लाख का पोर्टफोलियो है जिसमें सिर्फ बैंकिंग के स्टॉक्स हैं, अगर कल बैंकिंग के स्टॉक्स 20% गिर गए, bank Nifty as a future गिर गया, क्योंकि कल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, आरबीआई ने या किसी ऐसी पार्टीज़ ने जो इसके मार्केट को इम्पैक्ट करती है कोई बड़ी अनाउंसमेंट कर दी, तो मेरा बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो उस न्यूज़ के पहले अगर मैं पुट ऑप्शन खरीद के रखता हूँ तो एक तरफ मेरे शेयर्स की वैल्यू तो ज़रूर कम होगी, मगर दूसरी तरफ पुट ऑप्शन के खरीदने के कारण मेरा काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर बैंक निफ्टी अड़तीस हज़ार एक सौ सड़सठ है तो मैं इसके वैल्यू को निकालना चाहूँगा 25 से गुना करके नौ लाख चौवन हज़ार एक सौ पचहत्तर। बैंक निफ्टी फ्यूचर को मैंने सिर्फ 25 से गुना किया है, वैल्यू आता है नौ लाख चौवन हज़ार एक सौ पचहत्तर। तो करीब करीब अगर मेरे पास 25, 26, 27 लाख का माल है, बैंकिंग के स्टॉक्स हैं, तो मैं 3 बैंक निफ्टी के पुट अगर ले लूँगा तो उसके बराबर के वैल्यू के बराबर, पोर्टफोलियो के बराबर जो भी प्रॉफिट होगा, जितना बैंक निफ्टी गिरेगा उतना ज़्यादा मेरा प्रॉफिट बढ़ता चला जाएगा और मेरा जो भी नुकसान उधर होने वाला है वो नुकसान की भरपाई पुट ऑप्शन के बढ़े हुए प्रीमियम से जो प्रॉफिट होगा उससे हो सकता है। तो ये जो कैटेगरी है वो है हेजर्स, जो कि डिमांड क्रिएट करती है। किसकी? ऑप्शंस की, बाइंग साइड पे। तो ये कुछ मार्केट का एक स्पेसिफिक माइक्रोस्ट्रक्चर है जो मैं किसी और क्लास में आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा कि किस तरीके के लोगों को अभी ये जो बैंक निफ्टी में इतना हंगामा मचा हुआ है पिछले 4-5 साल से, लोग ट्रेड किए जा रहे हैं, लॉस किए जा रहे हैं, कुछ लोग ही होते हैं जो बनाते हैं पैसा, और वो लोगों को मार्केट के कौन से फोर्सेस हेल्प करते हैं, क्यों उनका पैसा बनता है, ये सारी चीज़ें मार्केट माइक्रोस्ट्रक्चर के क्लास में मैं बताऊंगा आपको। बट फिलहाल के लिए हर वो व्यक्ति जो बेसिक तरीके से ऑप्शन सीखना चाहता था उसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया यूट्यूब पे अपलोड करने के लिए। साथ ही साथ ये हिस्सा होगा मेरे एडवांस ऑप्शन कोर्स का भी, क्योंकि लास्ट वीडियो अपलोड करने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज करके बोला कि एडवांस ऑप्शन कोर्स जो अभी सिर्फ इंग्लिश में है उसे मैं हिंदी में भी बनाऊं, तो उन सारे वीडियो को मैं ट्रांसलेट कर रहा हूं। ये जो पुट ऑप्शन का वीडियो है ये इंग्लिश में भी है और अब मैंने हिंदी में भी डाला है, तो हिंदी के इंग्लिश के सारे वीडियोस अब हिंदी में भी रहेंगे। कोर्स वही रहेगा, कोर्स वही रहेगा, मगर उसमें वीडियोस इंग्लिश में भी होंगे और हिंदी में भी होंगे। जिसको जो सहूलियत लगेगी वो वीडियो वो देख लेगा। तो सबसे पहला क्लास उस एडवांस ऑप्शन कोर्स का ये क्लास है पुट ऑप्शन कोर्स के अंदर। आगे मैं अपलोड करूंगा अब कॉल ऑप्शन और बाकी सारे वीडियोस यूट्यूब पे मैं आगे और क्लासेस अपलोड करूंगा। अगर आप मुझे अपनी तरफ से एक रिस्पांस देते हैं, बताते हैं कि क्या सही तरीके से अभी आपको पुट समझ में आया, बायर पर्सपेक्टिव से भी और सेलर पर्सपेक्टिव से भी, आप दोबारा जाके देख सकते हैं। मैं एक बार रिवाइज कर देता हूँ। अगर मैं पुट बाय किया होता तो एक लिमिटेड लॉस होता मेरा, ठीक है, मार्केट के ऊपर जाने से, मार्केट के नीचे आने से मेरी प्रॉफिट होती और बहुत सारा प्रॉफिट होता। एज ए पुट सेलर मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट बस वो प्रीमियम होता, लेकिन मार्केट के गिरने से मेरा बड़ा नुकसान होता। लेकिन दोनों की प्रोबेबिलिटी मुझे पता नहीं है और सिर्फ ये लुक्रेटिव देख करके नंबर मैं कोई ट्रेडिंग डिसीजन नहीं ले सकता, बल्कि अगर कोई डिसीजन मैं सिर्फ इस आधार पे लेता हूं तो वो एक स्पेकुलेटिव गैम्बलिंग डिसीजन होगा जो मुझे नहीं करना है, नहीं फंसना है मार्केट में, नहीं बनना है गैम्बलर। और पहले सीखना है, बैक टेस्ट करना है, समझना है मार्केट के माइक्रो स्ट्रक्चर को और एक मेथोडोलॉजी डेवलप करनी है जो कि हम लोग एडवांस ऑप्शन कोर्स में कराते हैं लोगों का, और उसके बाद भी वहाँ पे हैंड होल्डिंग करते हैं सारी स्ट्रैटेजी सिखाने के साथ, बैक टेस्ट करना प्लस पाइथन कोड को यूज़ करना। और वो कोडिंग नहीं है, वो एक टूल है बस, जहाँ पे आपको डेटा डालना है, सीखना है। पाँचवीं क्लास का बच्चा भी सीख सकता है। प्रॉब्लम ये है बस कि डेडिकेशन लगेगा। ये एक बहुत बड़ा बिजनेस हो सकता है, अपने आप में एक स्टैंड अलोन बिजनेस है ऑप्शंस, क्योंकि बहुत वॉल्यूम है इंडिया में और ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला है। ये कुछ ऐसा ही है जैसा कि इंश्योरेंस कंपनीज का बिजनेस नहीं ख़त्म होगा, प्रीमियम लेते रहेंगे, इंश्योरेंस देते रहेंगे, उसी तरीके से ये एक बिजनेस होगा जिसे हम बोल सकते हैं इंश्योरेंस बिजनेस ही छोटे स्केल का। थोड़ा ये क्लास लंबा हो गया, बट uh, पिछला जो ऑप्शन का वीडियो था उसमें मैंने आपसे 500 कमेंट मांगे थे, तीन घंटे में आपने दे दिए। संडे था, उसके बाद मैं कर नहीं पाया संडे को रिकॉर्ड, तो आज मंडे को ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, आज ही डालूँगा मंडे को, इस कंटिन्यूटी को बनाए रखने के लिए। प्रोबेबिलिटी निकालने वाला वीडियो अभी नहीं, थोड़े दिनों में मैं बताऊंगा आपको, क्योंकि बहुत सारे लोग जो मेरा चैनल फॉलो कर रहे हैं और उनके जो कमेंट्स पढ़ता हूँ मैं, मुझे ऐसा लगता है कि वो बहुत आराम से धीरे-धीरे बेसिक्स अपना पहले ठीक करना चाहते हैं, क्योंकि लर्न कराना बहुत आसान है, अनलर्न कराना बहुत मुश्किल है। मेरे जो भी इंटरेक्शन हैं अभी तक के क्लासेस में, बहुत पैशनेटली पढ़ाना अच्छा लगता है मुझे, तो उसमें मैंने देखा है कि अनलर्न कराने की ज़रूरत है पहले। तो पुट ऑप्शन में ये फॉर्मेट में क्लास मैंने सिर्फ इसलिए बनाया ताकि कुछ जो गलत चीज़ें हैं, अगर आपने गलत जगह से सीख रखी हैं तो पहले आप उसे अनलर्न कर लें और बेसिक से ये शुरू करें। अब इस वीडियो में मैं आपसे ना तो कोई कमेंट मांग रहा हूँ, ना मैं लाइक मांग रहा हूँ। आपने ऑलरेडी जो दे दिया, I am more than thankful for that. और पहली बार ऐसा हुआ है कि इतने सब्सक्राइबर आए इस चैनल पे, तो मैं और मेरी टीम हम सब आपको thank you बोलना चाहते हैं। हर वो व्यक्ति जो यहाँ तक ये वीडियो देखा है, आपको तहे दिल से शुक्रिया, thank you. मिलते हैं अगले क्लास में।